गुर्पर सादी जाने आँ साची लिवलागी है भीतर सद उर्श्यामन माने आँ गुरु रूप गुरु प्यारी साथ संगत जी हो गुरु फते परवान करो वाहे गुरु जी का खाल साथ वाहे गुरु जी की फते हिंदुस्तान दे आकाश विच कुछ ऐसे सितारें के जिनादा इलाही नूर हिंदुस्तान दे दर्टी नू रोशन कर दे भें चमक दे होई सितारे दर्टी नू जगमग कर दे भें फिर हिंदुस्तान दर्टी ते भी कुछ सितारे ऐसे यन जिनादा नूर आकाश तक पहुँच दिया आकाश तक और पूरे ही आकाश नो पूरे ही ब्रमंड नो परकाश दे दित्था हिंदुस्तान दी दर्टी दे सितारे उना सितारियां दी विच्च एक सितारा भगत कबीर जी भी है जिसनों सिर्मावर भगत भी कह दिता है सिर्मावर आपदीधा जनम काशी विच होया गुर्देव पिता नीरू ते गुर्देव माता नीमू जनु आपजी ने तुरना फिरना अरम की था ते आपजी ने की देखिया के थाँ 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 ते करम कांड मवजूद है थां थां ते पाखंड मौजूद है और विशेश करके धारमदी दुनिया में जाए धारमदी दुनिया थां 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 ते फिरका प्रस्ती मौजूद है कबीर सहीब ने उसनों कबोल ने गीटा और कबीर सहीब ने जित्थे भी को जखा में रेखी उत्थे ही जोट मार दिती बहावे उ धारमदी खेतर विच भावे राजनिती खेतर विच भावे समाजक खेतर विच भावे अर्थ दुनिया में खुण ऐसे मनुखनों फिर लोका ने कबोल करन्तों इनकार भी की था ते ऐसे पगत लई कंदेने के तालीम दे घर विद्याले बंद होगे ऐसे मनुखनों तालीम काण दवेगा जो इसलामिक दुनिया दे विच जो कुछ भी मवजूद ने नियम उन्ना दिवी जोट जोट इस तरह कबीर सहब कंदे ने कंकर पत्थर जोड कर मस्जिद लई बनाए ताँ चड मुलना बांग दे क्या बहरा हुआ कोदा है और ऐसे बोल जदों एक मुसल्मान सुन लवेगा ते कबीर सहब लई मस्चिद द्वार बंद ने नहीं जा सकते ते फिर प्रहर कीता ब्रह्मन वर्ग दे ते आप जी ने कह देता पोथी पड़ पड़ जगमुवा पंदित बया ना कोई ते फिर जिना उनावल इशारा कीता के तुसी सारे दिन ही धार्मिक गरंत पड़ देओ पर पंदित तुसी बने पर हाँ जी मेरी गल सुन लवो ता फिर बस इतने जी गल है के ढाई अखर प्रेम के पड़े सो पंदित होई ढाई अखर सारा ही जगत मर गया पोथी पड़ पड़ जगमुवा पर ओ अवस्ता नी बनी जड़ी बननी चाहिए दी सी तो डाई अखर कबूल कर ले तो पंदित हो जाए ते पंदित ते प्रोहिता ने भी भागत कबीर लई द्वार बंद कर दिते के तालीम कबीर नो नहीं दे सकते और आपजी तालीम कितों लें कितों लें ते आपजी ने कह दिता हमें सारी जिंदगी कदे कलम और स्याई नो हत नहीं लगाया कदे बिलकुल अनपर्ट वराद एक दिन भी सकूल नहीं गया एक दिन और भागत कबीर दे जड़े इलाही बोलखन उना ते बहुत ही गेरी खोज होई है रिसर्च होई है और रिसर्च करदियां करदियां विद्वाना नो करना पया कि कबीर साहिब दिजू बोली है जे दे विच अर्बी वी माजूद है फार्सी वी माजूद है उर्दो वी माजूद है ते ओदे विच ब्रजवी माजूद है ते सदुकडी वी माजूद है कबीर कबीर शब्द ही अर्बी तों चलिया है अलकबीर मुराद महान पुरिश कबीर तो मुराद है महान अखीर विच विद्वानों ने कह देता कि कबीर साहिब जी दिक्टेटर हन बाशा दे कि अब जी दी रचना दे विच बाशा इस तरह चल दी है शवद इस तरह चल देने कि जी में अशी कह देने या जे ठीक ढंग देनार तु मन जान दा है ता चंगी गल है नहीं ता होर जुगती भी है मनान दी कबीर दे बोल इस तरह चल दे कबीर साहिब दे बहुत शबद ऐसे अन जेननों समझना अउखा है और इस करके कबीर नों कह देता उलट बासी उलट मासी तो मराद है जो गल बिलकुल पुठी लग दी है पुठी किस तरह मैं अर्ज करां कि जल की मचली तरवर बे आई और पानी भी चरेंड़ वाड़ी मचली ते तरवर ते बच्चे किस तरह नेगी तरवर ते किस तरह जड़ेगी कबीर साहिब कंदे ने महाराज एता बिलकुल ही उल्टी गले पुठी गले था अगाँ चलके फिरकंदे ने देखत कुतरा ले गई बिलाई और एता सी सुनिया भी है देखिया भी है कि कुता बिल्ली नो फर्दा है पर एक अदे नहीं सुनिया कि बिल्ली कुते नो खा रही पर कबीर जी कह रहे ने देखत कुतरा ले गई बिलाई तांकर के इसनों कह देता कबीर उलट मासी हैं क्योंकि आउनु आड़े समा विच जो आप जी कबीर सहब दे इलाही बोल सुनोंगे अर्थ कुछ और होवेगा उचारन कुछ और होवेगा और किदर दी गल किथे जाके चोट मार देने कबीर सही है पर शिरी राग दे विच आप जी दे दो ही शवद शिरी राग क्योंकि राग बंडे होए ने एकती राग ते आप जी दी जी बाणी है वो सतारा रागा विच है गुरु ग्रेंसा विच सबतों वद बाणी आप जी दी है पंदरा भगता दे विच है कबीर साहिब नो तालिम दी लोड सी ते मंदर भी बंदो गे उदेलई मस्षिद भी बंदो गे तालिम कौन दोए उस वे ले भागत रामानंद जो के शिखर दे विदवान वी सन ते संत पुरुश वी सन ते गुरु वी सन उस वे ले दे ते रामानंद नो गुरु दारन करना है किस तरह करिये रह आप जिननो अर्ज कराऊं भागत रवीदास भी रामानंद दासेवक है भागत कबीर भी रामानंद दासेवक है ते ओ समासी के नेवी जाती दे बच्चे नो तालिम नहीं देने ते कबीर जी जुलाहे परिवार दिसन अन्त विच्ट कबीर साहिब ने एक जुगती खोजी है कि जिस मारग ते रामानुन्द जी रोज जान देने इश्नान कर नवास दे गंगा देविच अमरत विले दा समा है उस मारग दे विच जाके लम्मे पैजान देने कबीर साहिजी उदरों रामानुन्द जी आ रहे ने ते रामानुन्द ने देखिया कोई सता पे आए बैरान देन आलही इशारा कीता उठाया उठपाई राम कहे ये सोनदा वकत नहीं है राम कहे उठ इतनी जी गल है कबीर साहिब जी मत्था टेक देगन अरामान जी नो केंदेने माराज अज तो बाद तु मेरा गुरू मैं ते रह से योग एक दफ़ा किया उठ राम कहे रामनों इतना गाया इतना गाया के राम कबीरे बहेद न भाई इतना गाया रामनों के राम और कबीर देविज बहेद मिट गया दिवार टुट गई कबीर राम बढ़ गया राम बढ़ गया एथे में छोटी जी अर्ज करां फिर्फ मूल शबत दे होने रामनन्द ने एकोर ही वार किया उठ राम कहे एक दफा और कबीर ने इतना गाया रामनों इतना गाया कि जितनी बानी कबीर साहिब दिये वा तनी रामनन्द दी नहीं जितने परचलित कबीर साहिब होए एक पंत ही चल पया कबीर पंत ही अब जीदा वीजक गरंत साखियां दो है परचलित ने दहान गुरु ग्रंत साहिब देविच एको शबद है रामनन्द दान एको ही ओवी बसंत राग देविच है कत जाईये रे घर लागो रंग बगत रामनन्द दान तो अर्ज कर लिया सी के कबीर साहिब ने इतना गाया ते करमकांडा थे भी प्रहार की था ते जित्थे कित्थे भी वरनवंड सी उत्थे भी चोट मारी अडंबर उत्थे चोट मारी और इस तरह आप जी ने देखिया कि मगहर एक ऐसी धर्ती है जित्थे एक धारना बनी होई है अज भी धारना मौजूद है मगहर काशीतों बनारस्तों और अगे जंगल उसने प्रतीक धारना है कि जेड़ा मनुख काशी विच मरेगा उसने सुर्ग विच जाना जेड़ा मनुख मगहर विच मरेगा उसने खोते दी जोनी विच जाना ये धारना कबीर साहिब जी एक सवाल पुछ बैठे उस वेले दे आगू धार्मिक आगू सवाल की पुछिया जे मनुख दे कोड बंदगी बिलकुल भी ना होए कड़े धार्म दी दुनिया मिच प्रिवेश नहीं किता पर उकाशी विच मर जावे ते स्वर्ग विच जावेगा ये अपजी दी धारना है मनुख दे कोड बहुती बंदगी होए और मगहर विच मर जावे वो खोते दी जोनी विच जाएगा फिर बंदगी दी ताकत किते गई पहला इस सवाल दा जबाब देना है बंदगी दी ताकत किते गई सारी जिंदगी पाप करदार वे मनुख और अखीर विच काशी विच जाके मर जावे फिर पापान दा फाल के थे गया करमा दा फाल के थे गया कबीर जी कहन लगे इस धारना नो मैं पूरे तौरते नकारना है और आप जी ने एक सो वी साल दी उमर भोग के अखीर विच मगहरी जाके जीवन दीला खतम कर देती लोका नो दसना सी के जीकर मगहरी विच मर के कोई खोता बन दा है मैंनों खोता बनना कबूल है फिर मैं रबनों भी सवाल पुछांगा के बंदगी जा फिर की हो है पंडतांती प्रोहिता ने कुछ आवाज उठाई और उसे आवाज नो भागत कबीर जी ने अपने रचना दे विच दर्द कर दिती आवाज की आवाज सी? लोक कहरे सी सगल जनम शिवपुरी गमाया ये लोकां दी आवाज लोक कहरे ने भागत कबीर दे बारे ते कबीर साहिब ने इसनो अपनी रचना दा हिसा बनाया सगल जनम शिवपुरी गमाया मरती बार मगहर उठाया ये ने की किता कबीर में सारा जीवन बिताया काशी विच ते मरन वेले मगहर चला गया जिते खोते दी जो नी प्रापत हों नी कबीर सहब जी कन देने हाँ एक गल सुन लो मेरी भी गल सुन लो जी मन कठोर होए और काशी विच मौत हो जावे बनारस विच मौत हो जावे ऐसा मनुक नरक तों बची नी सकड़ा मैं दावे नरक है मन कठोर मरे बानारस नरक न बाचिया जाए अगाँ चल के केंदेने हरका संत मरे हाडंबे मगहर नो हडंबे भी केंदेने इसता दूजा नाम हडंबे हरका संत मरे हाडंबे तसगली सैन तराई जे हरी दा कोई संत इत्थे पूरा हो जावे ओ आप भी मुकत है ओदा कुटूंब भी मुकत होगे या चंगी साथी मुकत होगे ए विचारदारा कबीर साहिब थी होना कबीर साहिब दा जो प्रथम शबद है गुरु गरंसाग देविच शिरी राग देविच ओ देखना मंगला चरन दानगुरु अरजन देव साहिब ने दर्थ की था एक ओवंकार सत्गुरु पर साथ क्योंकि जदोंवी बाणी दा सवाव चैंजो एया जा फिर भगता दी बाणी शुरू आई उत्ते पहला मंगला चरन है गुरु साइबान दी बाणी अरबोई मंगला चरन है क्योंकि संपादना गुरु अरजन देव साहिब ने की थी ओ परिपूरुन परमात्मा जो एक है मिलना है गुरु दी किरपादाल की करना चान देने कबीर साहिब जी तो इस्ता जो सिरलेख है शबदा शिरीराग कबीर जीयो का एक स्वान के घर गामना स्वान के अंदेहन कुद देनू इस सिरलेख तो मराद है कि जो गुरु नानक साहिब दाशबद है एक स्वान दो स्वानी इनाल शिरीराग महला पहला घर चौथा गुरु नानक साहिब दाशबद है दहन गुरु अरजन दिव साहिब ने हिडायत कीती है कि इस शबद नो पढ़ना संगीत में दुनिया ने विच तो उसे घर विच पढ़ना जिस घर विच गुरु नानक ने पढ़िया एक स्वान दो स्वानी इनाल वो चौथे घर विच पढ़िया इस नो भी चौथे घर विच पढ़ना है तो ए बोल कबीर साहब देने हैं ए बोल गुरु अर्चन दिव साहब देने के एक स्वान के घर गावन और अब जी की कारेने मूल भाव देखना एदे विच दो राहो हन बहुती मार देखन विच आया के बहुती शबद ऐसे हन जिनादे विच एक कोई राहो और राहो तो मुराद मूल भाव किंद्री भाव सैंट्रल आइडिया केसे शबद विच दो राहो ते केसे दे विच तिन भी अन केसे दे विच चार भी अन तछे भी अन उस तो मुराद है हर एक राहो दी पंक्ती कुछ नमी गल जगत दी जोली विच भा रही है कोई नमी गल तो ए दोमे रहो दोमे पंगतियां जिनना दम्बूल भाव है संगत जो प्रथम पंगति ये रहो दी ओदे विच भी संगत दी गल कीती है जो अखिरला रहो ओदे विच भी संगत दी गल कीती है पर फर्क की है अंतर की है कबीर जी कंदे ने कि पहले राहो दी जड़ी पंगती है ओदे विच संगत इस तरह दी है कि मनुख दी मौत हो जान दी है मनुख दा अधियातम का जीवन तबा हो जान दा है यह संगत ऐसी है और अखीर ले राहो दे विच कहा देता एक संगत हो रही भी है जिस विच मौत नहीं हो दी जिस विच जीवन मिल दा है जीवन मैं इस तरह अरज करदमा एक नुख दिता को संगत एक नुख दिता सत संगत इना दुवनों समझेना केड़ी संगत मनुख नु मार दी है और केड़ी संगत मनुख नुख दान देन दी एग देखना परमातमादी कुदरत देविच एक नियम है की नियम कि जितना कुछ भी यसी देख रहे हैं तारे, नचत्र, ग्रे, सूरज, चंद्रमा जितना कुछ भी देख रहे हैं सब कुछ फानी है सब कुछ इसने खातम हो जाना आगाज के दिन ही अन्दाज तै हो चुका था एक आलमदा करना है कि आगाज के वक्त ही अन्जाम तै हो चुका था कि यहां पर हर एक मनुश्य एक मुसाफर की तरह है जिसनों कंद्रे ने मरन लिखाए मंदल में आए आगाज के वक्त ही के जदों सड़ा जनम हो या से आगाज के वक्त ही अन्जाम तै हो चुका था कि जीवन है तो मरन भी है जे प्रकाश है तो अंदकार भी है जे सुख है तो दुख भी है अन्जाम मनुखदा जीवन है ओ किस तरह दा है के घड़े दे विच पानी है ते घड़े विच सुराग है एक एक बौंद पानी निकलदा जा रही है एक एक बौंद घड़े दा पानी खातम होंदा जा रही है दीभक जगदा पे आए पर हर पल हर खिन ओ दीबती मिटदी जा रही है तेल मुकदा जा रही है हर पल हर खिन एक दिन ऐसा आएगा दीवा बुझ जाएगा बुझ जाएगा एक दिन ऐसा आएगा कि ओ घड़ा खाली हो जाएगा ए नियम है ए रूल है मनुख जिसनों केंदा है अजदी नमी सवेश मनुख जिसनों केंदा है मैं अजब पंजा सालदा हो गिया मनुख जिसनों केंदा है मेरी उमर वजदी जा रही है धरम दी दुनिया उसनों केंदी है उमर घट दी जा रही है घट दी जा रही है गट दी जा रही है, तो हर साल जो जनम देड़ा मनांदा है, गुस्ता की माफ मौत उतनी ही करीब होंदी जा रही है, उतनी ही करीब, जे एक मनुखुनों का है दिता जावे, के वी फिट रसी है, और हर रोज एक फिट रसी कटनी है, हर रोज, ते उस रसी ने गटना है, वद लड़ा नहीं है तो उसे तरह हर रोज जो बतीत हो रही है वो साथी उमर देविज खत्म होंदा जा रही है रफता रफता जमाने का सितम होता है एक दिन रोज उमर में कम होता है एक दिन रोज जे इतनी समझ आ जावे कि कम हो रहा है तो फिस जागरती हांसल करो मेरा एक मित्तर कहनदा है पैसाब जी एक तरफ ता बहुत खुशी होंदी है कि रब्दे नाल जुड़ गया है एक तरफ दुख होंदा है बाकी दा समाजड़ा सी वो बेकार गया अजाएं गया काश ऐसे बूल पहलना सुन लेंदे ऐसी संगत पहलना मिल जाँदी ते कितने चंगी पाग होने जाएं तो मैं उसनों अर्ज किती बीती ताहे विसार समझ बीती सो बीती आगे की सुद लें समझ बीती सो बीती जिड़ा समा बेत गया तो उस्ती परवाना कर आगे की सुद लें जब जागे तभी सवेरा जग गये मबार्ख है जग गये हुण दिखना आम तोरते मनुक कहनदा है परिवार मेरा है ए घर मेरा है ए पुत मेरा है मनुक कहा देंदा है धर्मदी दुनिया केंदी है पुर्खा ए मकान तेरा है ए मंजल तेरी है बिल्डंग तेरी है पुतर तेरा है पर एक गल एवी सुन ले तेरा तेरा तनवी नहीं है अपना ए तनवी तेरा अपना नहीं है जदो तनवी तेरा अपना नहीं है ते पुतर तेरा अपना किस तरह उनेगा जदो तनवी तेरा नहीं है ए फिर मैल तेरे किस तरह उनेगा जदो तनवी तेरा नहीं है ए तनवी एक दिन सडेतों खोलिया जाएगा गुस्ता की माफ खोल या जाएगा इत्थे एक छोटा जया उधारन जदों मैदाने जंग दे विच अर जन खड़े ने ते शिरी कृष्ण जी नो कहन देने माराज ये जितने कुझे भी मेरे सामने खड़े ने ते जंग दे विच ये सारे ही मर जानगे ते इना दे बच्चिया दा की होएगा इना दे परिवार दा की होएगा जड़ा ये भी मेरे ते रोशनी पाओ जंदे ने शिरी कृष्ण जी ने अरजन नो उस ता पूरबला जनम दिखाया पूरबला ते पूरबले जनम विच जो कुछ भी तस्वीर देखदा है फिर मत्था देखदा है शिरी कृष्ण जी तस्वीर की देखी शिरी कृष्ण जी पुछदे ने की देखिया माराज मैं देखिया कि पूरबले जनमा दे विच मेरा बहुत ही सुन्दर परिवार मेरे बच्चे है ओ मैंनू प्यार कर देने मैं उन्होंनू प्यार कर दा यह मैं देखिया एक दिन ख्याल आया कि जे किदरे मेरी मौत हो गई जवानी विच एनदा की होगे एक इत्फाक देनार मेरी मौत भी हो गई जवानी विच इत्फाक देनार यह मैं देखिया फिर मैं अपने घर देखिया कि तिन दिन तक मेरे घर अगने बली अज भी पिंडा मिज़ कर देने लोग तिन दिन अग नहीं जिलान दे फिर की हो या करेंड लगे तीजे दिन अग बढ़ी है गारे विच चहल पहल होई है बारा दिन तक ए चलदा ही रहा बैरा औरोणा चलदा रहा करेंड ने बारा दिन तो बाद जदो अंतम करिया होई है तेरमे दिन ते चौदमे दिन ओही हसी उना दे चैरे थे ओही खुशी बच्चियां दे चैरे थे ओही कम दन दे सारयां दे अरंब हो गए एक मैने बाद उसे गहर विच शैनाई बज़ रही है खुश यहां दे गीत गाय जा रहे है विवाद कार्ज हो रहे है और यह पूरी तस्वीर आप जी भी देख दे कंसार दे भी चा पर मन को सूच दाए इना दा की होईगा मेरे तो बात हुण कबीर सहब जी कंदे ने एक अटल सचाई आप जी दे सामने रख रहे हैं की कंदे ने जननी जानत सुत बड़ा होत है मेरा बच्चा दो साल दा हो गया मेरा बच्चा पंज साल दा हो गया दस साल दा हो गया एक बीबी दूजी बीबी नो कंदी है की पैन मेरा बच्चा दस्वी किलास विच आ गिया तेरा बच्चा पेड़ी किलास विच है और ओकी कंदी है अंदाज देखना समझना कंदी है अपजीदा बच्चा दस्वी किलास विच है मेरा बच्चा भी दस्वी किलास विच हो जाएगा दस साल बाद मुराद हाले पहली क्लास विचाये दस साल बाद मेरा बच्चा में रसी क्लास विचा जाएगँ पर एक खबर नहीं है कि जंनी जानत सुथ बड़ा होतो है अतना कुना जाने जे दिन दिन ओओद गाटत है उमर घट दी जा रही है घट दी जा रही हर रोज नमा सूरच देख देया हर रोज नमी मंग पेश कर देया हर रोज ही मंगा वद्दिया जा रही है हर रोज ही उमर घट दी जा रही घट दी जा रही फिर मांकी कहन दिये मोर मोर कर अधिक लाद धर ये मेरा है मेरा जदों भी पंज बंदे कटे हों देने मां कह दें दिया मेरा है गल बिलकुल ठीक है करना पेंदा है बारों करना पेंदा है मेरा है पर अंदरों एक बाव भी रखना मेरा नहीं है मैं कथा करके एक थांते बार उठिया कि अक्सर असी ए बोल देया मेरा मेरा ते कथा करके बार उठिया एक मनुक कहनदा है जो नौजवान बच्चा सीखन लगे गयाने जी ठैरो एक मिनिट जेकर कोई सानू कुछ लवे ए पतनी कि ना दिये ते फिर असी की कहिए किसे अपड़ी नहीं है तेरी है किसे और दी है जरा एदे बारे दसो नई बारों कहना पेंदा है बाहरों हो मैं कहे कहाए अंदरों मुकत लेप कदे ना लाए बार कह सकरेया मेरा बच्चा है मेरा मकान है मेरी पतनी है मेरा पती है पर अंदरों एक भाव जरूर रखना मेरा मुझी में किछ नहीं कुछ भी नहीं मेरा फिर किसना है जो किछ हैů सो तेरा कवीर साहिब जी केंदिये मां कैंदिये मेरा मेरा लाड़ इतना कर दीये प्यार इतना कर दीये और मां ज़तों एक गिराही तोड़के अपने मुखविच पान दी है कई दफा बच्चा ओ भी खोके अपने मुखविच पान दी है जा फिर बच्चा मामल तक दाए ते मुखविच पाई होई गिराही मां कड़के अपने बच्चे दे मुखविच पान दी अक्सर लेगिया मुबार्ख है बर इत्थे में एक अर्ज करांगा कि अपने मुख़ दी गराई कड के भावे पादे ना बच्चे दे मुखविच पर किसे बच्चे दी गराही खोके अपने बच्चे दे मुखविच ना पाणा एक चेते रखना सारी जिन्द के सारी जिन्द के किसे ओर बच्चे दा हिस्सा खोके अपने बच्चे दे मुखविच ना पाणा फिर बच्चे दा जीवन जिसनों से कह रहे हैं मेरा है वस बच्चे दा जीवन से तबा कर रहे हैं बरबाद कर रहे हैं कबीर सहीब केंदे ने पेखत ही जम राओ हस है जम राज तुम राद है मौत दा फरिश्टा मुझे तो शाउंक है कपड़े बदलने का पर फिजूल में ही मौत बदनाम है रू तक पड़े बदल दी है आत्मा कपड़े बदल दी है एक शरीर छड़ी हा एक पशाग छड़ी है फिर नवी पशाग लेकिन बदनाम का ने बहुत कबीर जी कंदे ने कि जो जम राज है वो हस्दा है वो क्यों हस्दा है वो इस करके हस्दा है कि मेरी खुराक नो मा किस तरह पाल दी पई है खुराक मेरी है मैं ही ले जा मंगा ते मेरी खुराक नो मा किस तरह पाल दी पई है किस तरह जे मानू कहे दिता जावे मानू कहे दिता जावे कि इस बच्चे दी जो उम्र है वी साल है जां पंजास साल है जां सौ साल है मुकरद कर जिती है कि एक दिन भी नहीं कटेगा एक दिन भी नहीं वदेगा सौ साल पूरी है फिर हर रोज दा गुजरना मावस्ते तकलीब दायक होगेगा एक दिन कम होगिया एक दिन कम होगिया पर प्रभू ने खेड ऐसी खेड़ी है कि ओ गल भला दिती है पर माँ गिंटी गिंदी ऐसे दी मेरा बच्चा वड़ा हो रही है ऐसा तन जग भर मलाया है प्रभू तो जगत नहूं ऐसे भरम देवीच पादिता है कैसे बूझ है ज़ब मुहया है माया, किस तरह बुझीगा क्योंकि ओ तन माया दिवीच मुहित होगी है, माया की है माया उसनु कंदे ने, जो है नहीं, पर दिस्दी है रब उसनों केंदेने जो दिस्ता नहीं पर है बस इतना फरिक है माया दिसरी है और जो कुछ भी दिसरी है उख फना हो जाएगा जो दिस है सो चालन हार जिसनों समझा गई कि ए अमानत है प्रबुदी जे अमानत ओ दे सकदा है ले भी सकदा है कहत कभीर छोड बिखियारस इत संगत नहचो मरना पहली गल कह रहे हैं इस संगत नू छड़ दे किडी संगत नू जेदे विच मोह पैदा होगे जेदे विचे विकावर पैदा होण जेदे विचे वासना पैदा होगे ऐसी संगत नू छड़ दे इस संगत ने तेनो मार देना है मार देना इस संगत नो छड़ के फिर की करिये है कहने ने रमया जपो प्राणी तो राम नोगा जो रमया या राम है उनोगा जेते नाड़ अनत जीवन तेनो अनत जीवन मिलेगा अनत तो मुराद कभीर अनन्त जीवन दीर है मरे नहीं नहीं तेरी बानी दे विच भी बहुत मिठास होएगी इन बिद भवसागर तरना तो इस तरह भवसागर नो तर जाएगा जेकर तो राम नो जबदा रहा राम नो गाउंदा रहा जबण दे तरीके वक्रे वक्रे आस्ता वक्री वक्री है कोई राम कह रहा है कोई अल्ला कह रहा है कोई आमीन कह रहा है कोई आउम्दा जाब कर रहा है कोई एक ओवंकार दी धुनी बिच बैठा हुए है वक्रे वक्रे तरीके ने पर हाँ कें देने धुन एक कोई है एक कोई जदो मनुख अखीर ले पढ़ा होते पहुचदाई धोन एको ही जापदी है पर जदो मनुख पेली मंज़लते बैठ जनदाई उत्ते फिर कटर बाद जन्माद जन्माद जन् gunda ते ते नैए प्रभु है खुडा सारी मार गिता तेरी ने तेरे खुदा ता एक कोई है परमात्मा ते कोई दो नहीं है इस करके गुरु नानिक सहभ ने प्रथम बोल गुरु नानिक सहभ दे उथे एक लिख देता दो नहीं एक एक नुगा पर जदो मनुख माया दी विच मुईत हो गिया जांतिस भावेता लागे भाव ओधी रह्मत उन्दी है फिर प्रेम पैदा हुन्दा है प्रेम और जो प्रेम है इसनों मैं छोटी जी अर्ज कराऊ इबराहीम जारिया सी ते ओकी देखदा है एक छोटा जी अबच्चा आया ली बेड़ा चारदा पे है ते ओ अकेला बेठा बुलदा पे आया कहनदा हे खुदा अज थोड़ी जी मैं गल करने तरे नाल कि इस जीवन देविच मैं अकेला हाँ ना मेरी माँ है ना मेरा बाप है अकेला तू महीं है क्योंकि तेरी भी माँ नहीं है तेरा भी बाप नहीं है न ताते न माते पिता तेरा भी नहीं है मा तेरी भी नहीं है एथे पिता मेरा भी नहीं है मा मेरी भी नहीं है मैं भी अकेला थे तों भी अकेला अज़ा क्यों ना तु मेरे को ला मैं तेनो इश्नान करामा तेरे कपड़े दो दो मा जितनी भी मैल तेरे तंते होवेगी मैं सारी साफ करांगा और एथे तक कि मैं तेरे केसां देविच जितनी भी जुवां होनगिया मैं ओ भी कड़ दियांगा तो आव मेरे को आवे इतनी गल कह रहा है ते उदे अखां विच आंसो भी आ रहे इबराहिम ने एवाज सुन लई ते आके उस बच्चे दी गर्दन फरदाए और केंदाए और रख ते नो खबर होनी चाहे दिये परमात्मा दे तंते भी मैल होन दी जो सारे जगत दी मैल नो मिटांदाए ओ दे तंते मैल किस तरह होईगी जो सारे जगत नो निर्मलता बख्षदाए उस नो इशनान दी की लड़े फिर उस परमात्मा दे शिर्विच जुआ होन गिया तो कैसे बोल बोल रहे उसको दावास जदो उदी गर्दन पकड़ के उस बच्चे नो इलाया बच्चा रोप या इबराहिम चला गया इबराहिम नो आवाज आई हे इबराहिम तेनो मैं जोड़न वास्ते भेजिया सी तोड़न वास्ते नहीं भेजिया सी ओ बच्चा जुड़के बैठा सी मेरे नाल तो उसनो तोड़के आगिया है इबराहिम वापिस जान दाए बच्चे न मत्था देख दाया, केंदा है मिर तो गल्ती हो गई, भल हो गई, तो मैं अर्ज कर रहा सी ए प्रेम है, जिस तना भी कोई जुड़दा है, वो प्रेम देना जुड़ रहा है, मुबारक के उस दा प्रेम, ओप जै सहज ग्यान मत जा गए, जिवें जिवें जिवे जिवें जिवें, केंदाने फिर सहजता पैदा होंदी है, ग्यान पैदा होंदा है, पर दुनियामी संगत, विकारां दी संगत, कबीर सहब जी केंदाने इत संगत, जिड़ी विकार दी संगत है, वो मौत देन दी है, पर जिड़ी गुर्मुखां दी संगत है, केंदाने इ ज़ना मरंदे चक्कर विच नहीं पाउड़े। होकम पचान ता खसम है मिलना। जेकर उस परिपूर्ण परमातमनों मिलना है, ते तो खसमनों पचान, मालकनों पचान, प्रभुनों पचान। किस तरह पचान ये प्रभुनों? किस तरह? ज़नों आप जप बाणी पढ़दे हों, उस ते विच एक पंक्तियां भी है। ते पंक्तियां ता वो तिन कसमदी आने हैं, कि कोई मनख की समझ के गा रहा है ते नूं, कोई की समझ के गा रहा है, कोई की समझ के गा रहा है। उना दे विच्च तिन दृष्टियां ने जनम ले आया, तिन दृष्टियां, और केंदे ने ये तिन दृष्टियां सिर्मोरान, हिंदुस्तान दी दर्थी थे, एक दृष्टि ओ है, कि प्रभूदे बे अंत गुण उना गुणान मुखरक के गारिया है, प्रत्म द्रिष्टी ए है तेरे गुंड बहुत है ने ए द्रिष्टी सामने रखके गा रहे है एक द्रिष्टी है कि हे प्रभू तू जनम देके फिर माउत दे देंदा है तू शरीर देके फिर खोलेंदा है दूजी द्रिष्टी ए है गावे को जी ले फिर दे कई इस तरह गारे ने और जिड़ी प्रथम दृष्टी है वो कंदे ने बहुत ही प्यारी है दृष्टियां सारियां ही कमाल दियाने पर जिड़ी प्रथम दृष्टी है वो अब जिदे वस्ते बहुत ही लावदाये थे क्योंकि आपजी दिसामने सब विच चूँ केड़ी केंदे नहीं गावे को दात जाने नीशान इस दृष्टी नो मुख रखे गाओ मैंनू जो पिता मिले आए ये प्रभूदी दात है मैंनू जो मा मिली आए प्रभूदी दात है मैंनू जो धन मिले आए प्रभूदी दात है मैंनू जो शरीर मिले आए प्रभूदी दात है मैंनू जो बहुत सुन्दर अखा मिले आने जगत नो देखन वासते प्रभूदी दात है मैंनू जड़े कन मिले ने ये प्रभूदी सुगात है कदम कदम ते धनवाद ते बोलने करन गे इजो हवा, एफ प्रभूदी दाथ है एफ satisfies पानी मिलदा प्या है, एफ प्रभूदी दाथ है एफ वक्फक किसम दी दर्खतां तो मैंनी खुश्बू मिल रही है एफ प्रभूदी दाथ है मैं अर्ज करना कि असीतना धनवाद करदे करदे ठग जामांगे ओधी दात नो देख देख के देख देख के इतना बढ़ा है तूं इतनी वड़ी तरी सोगात इतनी वड़ी तरी दात और हां ओ दृष्टी जाए दिये देखना वाणी खोन में अर्ज करां शरीर जे कर ओ ना देन्दा की कर लेंदे कियां तों परमात्मा ने मां दी दात खो लई पचेदा जनम होया मां रुकसत कर गई कियां तों परमात्मा ने पिता दी दात खो लई जनम होया पिता पूरा हो गया खो ली दात और कितने ही ऐसे ने कि सारी जिंदगी ठक जान देने दात नहीं मिल दी कमा कमा के कुछ ऐसे ने बैठे ही जीवन दान दिले रेने दात है पर हां सब तो मड़ी जड़ी दात है सब तो मड़ी ओसा डशरीर है मैं गल कहके कथा दी समाक्ति वलो ना जदों किसे दिन मौका मिलदा है किसे मितर नो मिलन जाना है हॉस्पिटल ते ओठे की देख देयां किसे दी बां टंगी होई है किसे दी लत टंगी होई है किसे दा खून बदलिया जा रही है किसे दी किडनी बदली जा रही है किसे दी अख बदली जा रही है किसे दी पैर कट्या हुए है किसे दी बाँ कटी जा रही है और इस तस्वीर नो देखके अपने आपनो देखना ते रसना चो निकलन गे हे प्रभू तेरा कोटान गोट धनवाद है कोटान गोट तो इतना सुन्दर शरीर बख्षिया है ते प्रभू नो गालो प्रभू दा शुकराना कर लो कैंदे ने कई दफा की होंदा है मेरा मितर ये बहुत ही सोना तबला बजन्दा सी बहुत ही खूव सूरती पर प्रभू ने ऐसी खेड़ खेड़ी के उसनों छोटी उमर्विची कैंसर हो गया और कैंसर भी जबान दा जबान ही कटनी पई हुन जिदों जबान ही कटनी पई जड़े अलफाज बोल सकदे सी नहीं बोल पारे नहीं बोल पारे इसनों एक आलम ने किया जब किस्ती साबित ओ सालिम थी साहिल की तमन्ना किसको थी जब जवानी सी तंदरिष्टी सी रब दी फिकर किस्टन से अब ऐसी शिकस्त खिस्ती पर उन शरीर इतनक मज़ोर हो गया साहिल की तमन्ना कौन करे और कौन गाएगा रब क्योंकि बैठने हाँ उठने सकते उठने हाँ बैठने सकते गानी सकते और उधाय कंठ शबद नहीं उच रहें अब क्या करें पराल नहीं की करेंगा बस अज मुका है इस मुके दे समाल कर लगो एक कभीर सहीब दा शबद कल भागत त्रलोचन जीदा शबद है उस ती जीवनी ते भी चात मारांगे ते आप जीदे शबद ते भी विचार करांगे गुरू सर रमतां करन वच्छड के गुरू के हजुरी विच हाजरी परो ते इलाही अनन्द ते आप जी हासल करो पुलांचो कांदी खिमा करो किर्पा एक मन एक जित्तो के गुरू का सिमरन एक वंकार सतनाम करता पुरुख निर्भाव निर्वैर अकाल मूरत अजुनी एक वंकार सतनाम करता पुरुख निर्वाव निर्वैर अकाल मूरत